नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड में एंट्री करते ही दिखाना होगा पास, सीमाओं पर बने अंठानवे चेक पोस्ट। झारखंड में कोरोना वायरस की संक्रमण चेन को तोड़ने के लिए 16 मई से 27 मई तक सख्ती के साथ स्वास्थ्य जागरूकता अभियान चलेगा। राज्य में बिना पास वाले की नो एंट्री रहेगी। इसके लिए पूरे राज्य में अंतर्राज्यीय सीमा से सटे राज्य के सभी जिलों में कुल अंठानवे चेक पोस्ट बने हैं, जहां राज्य के भीतर प्रवेश करने वालों को पास दिखाना होगा। बता दें, ये चेक पोस्ट झारखंड से सटे हुए राज्य बंगाल, उत्तर प्रदेश, बिहार, छत्तीसगढ़ व उड़ीसा की सीमा पर बने हुए हैं। पास के लिए झारखंड सरकार ने ई पास पोर्टल शुरू किया है, जिस पर ई पास डाउनलोड किया जा सकता है। कोरोना संक्रमण से जूझ रहे झारखंड की जनता को अब चक्रवाती तूफान और बारिश से जूझना पड़ेगा। बता दें, अरब सागर में साइक्लोनिक प्रेशर बन रहा है, इस कारण चक्रवाती तूफान टुकटा का राज्य में 16 मई से असर दिखेगा। बता दें, इस दौरान राज्य के कई हिस्सों में 30 से 40 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से तेज हवा और बारिश होने की संभावना है। बता दें, इस दौरान अधिकतम तापमान में 3 से 4 डिग्री सेल्सियस की कमी आएगी। मौसम विभाग के अनुसार अरब सागर में साइक्लोनिक प्रेशर बनने से 16 मई को चक्रवात का रूप धारण कर सकता है। वर्ष 2021 को यह पहला चक्रवाती तूफान है। झारखंड में तेजी से फैल रहा ब्लैक फंगस, दो की गई जान। कोरोना मरीजों में होने वाली दूसरी खतरनाक बीमारी ब्लैक फंगस ने राज्य सरकार की चिंता बढ़ा दी है। बता दें, अन्य राज्यों की तरह झारखंड में भी इसके मामले सामने आ रहे हैं। गुरुवार तक नौ कोरोना मरीज इसकी चपेट में आ चुके हैं, जिनमें दो मरीजों की जान भी जा चुकी है। बता दें, इसे लेकर राज्य सरकार भी अलर्ट हो गई है। सभी जिलों से ऐसे मरीजों की जानकारी मांगी गई है। साथ ही सभी मेडिकल कॉलेजों व अस्पतालों को भारतीय चिकित्सा अनुसंधान परिषद द्वारा इस बीमारी से बचने के लिए आवश्यक एहतियात तथा उपचार को लेकर जारी एडवाइजरी भेजते हुए अनुपालन के निर्देश दिए जा रहे हैं। झारखंड में 16 मई से सख्ती। झारखंड में कोरोना संक्रमण की चैन को तोड़ने के लिए स्वास्थ्य सुरक्षा सप्ताह की अवधि 27 मई तक बढ़ा दी गई है। इसके तहत 16 मई से पहले की अपेक्षा अधिक सख्ती बरती गई है। बता दें, पूर्व से लागू पाबंदियों के अलावा राज्य में व्यावसायिक एवं निजी वाहनों के आवागमन के लिए नए दिशा निर्देश जारी किए गए हैं। निजी वाहनों से यात्रा करने वाले यात्रियों को ई पास, वैध फोटो, पहचान पत्र एवं रेल या हवाई यात्रा करने वाले यात्रियों को अपने साथ टिकट रखना आवश्यक होगा। ई पास Jharkhand dot N I C dot in portal से प्राप्त किया जा सकेगा।
बाइक से सब्जी राशन भी लाने जा रहे हैं तो जरूरी है ई पास। स्वास्थ्य सुरक्षा सप्ताह के तहत 16 मई से नई गाइडलाइन प्रभावी होगी। बता दें, अब शहर या झारखंड के किसी हिस्से में जाने के लिए ई पास जरूरी होगा। यह ई पास दो पहिया व चार पहिया वाहन के लिए जरूरी होगा। हालांकि पहले की तरह ई पास लेने में आपको मकसद नहीं करनी पड़ेगी, बल्कि इस बार जैसे ही परिवहन विभाग के portal e pass Jharkhand travel dot N I C dot in पर आवेदन करेंगे, इसके कुछ देर बाद ही आपका ई पास स्वतः जनरेट हो जाएगा। बाहर से आने वालों को सात दिनों का क्वारंटाइन। राज्य सरकार ने बाहर से आने वाले लोगों के लिए सात दिनों का क्वारंटाइन अनिवार्य किया है। ऐसे लोगों को Jharkhand travel dot N I C dot in पर निबंधन कराना अनिवार्य होगा। इसी प्रकार हवाई, रेल और सड़क मार्ग से आने वाले लोगों के लिए भी सात दिनों को क्वारंटीन अनिवार्य होगा। जिला प्रशासन ऐसे लोगों को होम क्वारंटीन में रहने के लिए अलग से दिशा निर्देश जारी कर सकता है। बता दें, होम क्वारंटीन संभव नहीं होने की स्थिति में संस्थागत क्वारंटीन का प्रबंधन किया जाएगा। धनबाद थाने में कोरोना विस्फोट, तेरह पॉजिटिव। देश के कई राज्यों में कोरोना महामारी से हालात चिंताजनक बने हुए हैं। इस बीच पुलिस द्वारा काफ़ी एहतियात बरतने के बावजूद झारखंड के धनबाद सदर थाना में तेरह पुलिसकर्मी कोरोना संक्रमित हो गए। बता दें, इन संक्रमितों में थाना इंचार्ज भी शामिल हैं। सैंतीस हजार युवाओं ने ली कोरोना वैक्सीन। काफ़ी इंतजार के बाद राज्य में शुक्रवार को 18 से 44 वर्ष के आयु के लोगों का कोरोना टीकाकरण शुरू हो गया। बता दें, युवाओं ने इसमें काफ़ी उत्साह दिखाया है। पहले दिन राज्य के चार सौ छियानवे केंद्रों पर सैंतीस हजार से अधिक युवाओं को पहली डोज का टीका लगाया गया। हालांकि गुरुवार को शाम तक इस आयु वर्ग के कुल सत्ताईस हजार पाँच सौ उनचालीस युवाओं को टीकाकरण के लिए अपॉइंटमेंट बुक किया गया था। बाद में इसकी संख्या बढ़ाई गई। गुमला जिला में सर्दी बुखार से पंद्रह दिनों में दस की मौत। गुमला जिला के बिशुनपुर प्रखंड में कोरोना संक्रमितों की संख्या में लगातार इजाफा हो रहा है। वहीं दूसरी ओर ग्रामीणों में जिद व गलत अफवाह के कारण वैक्सीनेशन का कार्य गांव में रुका हुआ है। बता दें, घाघरा, निरासी, हेलता पंचायतों के तमाम गांवों में कोरोना वायरस के लक्षण जैसे बीमारी, सर्दी, बुखार, खांसी फैल गया है, जिससे अब तक पंद्रह दिनों में कुल दस लोगों की मौत हो चुकी है। ग्रामीणों के बीच अंधविश्वास अभी भी हावी है, जिसके कारण मौत से जूझ रहे लोगों को स्वस्थ करने के लिए ओझा गुनी का सहारा अभी इन गांवों के लोग ले रहे हैं। झारखंड में सैंतीस सौ छिहत्तर नए केस मिले हैं। झारखंड में छिहत्तर मरीज की मौत हुई है। झारखंड में कुल मौत की संख्या तैंतालीस सौ छियासठ है। झारखंड में कुल एक्टिव केस की संख्या पैंतालीस हज़ार छप्पन है। भारत में तीन लाख छब्बीस हज़ार चौदह नए केस मिले हैं। भारत में दो लाख छियासठ हज़ार दो सौ उनतीस मरीज की मौत हुई है। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या छत्तीस लाख उनहत्तर हज़ार पाँच सौ तिहत्तर है। भारत में तीन लाख बावन हज़ार आठ सौ पचास मरीज स्वस्थ हुए हैं। वहीं झारखंड में भी इकहत्तर सौ बारह मरीज स्वस्थ हुए हैं।
झारखंड में सैंतीस सौ छिहत्तर नए केस मिले हैं, जो बोकारो से एक सौ बासठ, चतरा तीस, देवघर इक्यासी, धनबाद एक सौ तैंतालीस, दुमका उनचालीस, पूर्वी सिंहभूम नौ सौ संतावन, गढ़वा एक सौ तिरपन, गिरिडीह एक सौ उनतीस, गोड्डा चौरासी, गुमला निन्यानवे, हजारीबाग दो सौ सत्तर, जामताड़ा इकहत्तर, खूंटी एक सौ अठारह, कोडरमा एक सौ चार, लातेहार बानवे, लोहरदगा अड़तीस, पाकुड़ एक, पलामू एक सौ बानवे, रामगढ़ चौरासी, रांची चार सौ चौरानवे, साहिबगंज बीस, सरायकेला अड़तालीस, सिमडेगा एक सौ संतावन, पश्चिमी सिंहभूम से दो सौ दस मरीज मिले हैं। झारखंड में इकहत्तर सौ बारह मरीज स्वस्थ हुए हैं, जो बोकारो से तीन सौ अट्ठाईस, चतरा दो सौ उनचालीस, देवघर बासठ, धनबाद एक सौ पचपन, दुमका सड़सठ, पूर्वी सिंहभूम नौ सौ अड़सठ, गढ़वा छब्बीस, गिरिडीह दो सौ सैंतीस, गोड्डा तिहत्तर, गुमला एक सौ बानवे, हजारीबाग तीन सौ उनतीस, जामताड़ा पाँच, खूंटी एक सौ बीस, कोडरमा एक सौ पैंतालीस, लातेहार उन्नीस, लोहरदगा एक सौ नौ, पाकुड़ एक सौ पैंतालीस, पलामू आठ सौ तेईस, रामगढ़ दो सौ सत्रह, रांची बाईस सौ सड़सठ, साहिबगंज चौवन, सरायकेला एक सौ बत्तीस, सिमडेगा एक सौ सतासी, पश्चिमी सिंहभूम से दो सौ तेरह मरीज स्वस्थ हुए हैं।